हेलो फ्रेंड्स, आयाम भारती, वेलकम टू नमबर बन साइंस क्लास, आप इस चैनल पर मैथमेटिक साटिस्टिक्स और कंप्यूटर साइंसी रिलेटेड वीडियो आप देख सकते हैं आज हम बात करेंगे कंसेट्स ओफ कंटिनिवस रेंडम वेरियेबल जिसमें हम बात करेंगे कंसेट्स, प्रिबैबिलिटी डेंसिटी फंक्शन, उसका एक्जामपल, कंटिनिवस दिस्रिपूशन फंक्शन, उसका एक्जामपल तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज की इस वीडियो को यह जो टॉपिक है जो कंसेट्स ओफ कंटिनिवस रेंडम वेरियेबल यह important है जो BAC कर रहे हैं, जो MSC कर रहे हैं और जो Indian Statistical Service एक्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हैं उन सब के लिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं concept की, concept क्या है continuous रेंडम वेरियेबल का, देखें अगर हमारे पास variable है, random वेरियेबल है हमारे पास X, कब उसको continuous कहा जाता है, जब वो possible values लेता है, जितने भी उसकी possible values है, all possible values, integral, जैसे की integer तो है ही, as well as कह हो, fractional भी है, मतलब integer भी है, और fraction भी है, मतलब fractional भी है, between certain limits, जैसे की, कुछ limits, जैसे की minus infinity to infinity है, जैसे कुछ उसकी limit है, तो उसको हम कहते हैं कि continuous random variable, अगर हम other words में कहेंगे, तो random variable क्या है, कि random variable continuous है, यह सेट टो भी continuous, कब continuous है, when it's different values, जो उसकी different values है, cannot be put, जो उसकी different values है, उसको हम put नहीं कर सकते, one one correspondence में, और किसके, किसके साथ, a set of positive integers, जो हमारे पास set of positive integers है, उसके साथ, हम one one correspondence में, उसकी values put नहीं कर सकते, यह हो गया हमारा continuous random variable, देखें तो फिर हमने यहां पर क्या देखा मतलब क्या होता है कि जो random variable x उसको हम कह सकते हैं continuous जब उसके जो all possible values है जिसे की integral है और fractional है कोई भी values है उसकी वो between limits में है मतलब एक certain limits है उसकी वाले कि उससे यहां से यहां तब ऐसे उस limits में उसको लाए करता है तो उसको हम कहिते हैं continuous random variable लास्ट वीडियो में हमने बात किये थी discrete random variable आज हम बात कर रहे है continuous random variable आपको अगर discrete random variable पता करना होगा कि क्या होता है कैसे होता है तो आप लास्ट वीडियो में जाके देख सकते हैं अब भी बात करते हैं example कि example of continuous random variable देखे height है weight है यह कैसा करता है जिसे कि अपने को data दिया रहता है कि 50 to 40 ऐसे weight के जो students है वो फिर age दी रहती है height रहती है मतलब जो limit है वो certain limits में उलाए करता है फिर probability density function देखे probability density function मतलब क्या होता है कि अगर हमारे पास small interval है x और x plus dx और length किसकी dx की round the point x length क्या है यहाँ पे dx है round the point x है let f of x क्या है be a continuous function है f of x क्या है continuous function है और x क्या है continuous function किसका है x का है और f of x dx क्या होता है probability होता है that x false in an infinite interval तो x और x plus dx को हम symbolically हम कैसे दे सकते हैं जैसे कि यह probability density function हम देख रहे हैं अगर हम बात कर देते discrete random variable कि तब हम वहाँ पे probability mass function लेते हैं confuse मत होना discrete और continuous में जब continuous रहता है तब हम density function लेते हैं और जब discrete रहता है तब हम mass function लेते हैं तो यह देखे इसको symbolically हम ऐसे लिख सकते हैं जो हमने words में लिखा है कि p of x is less than or equals to x capital x is less than or equals to small x plus dx जो ने यहाँ पर बताया था कि interval हमारे पास यह है यह हो गए हमारे interval जैसे कि यहाँ पर कुछ भी लग सकते हैं यहां से यहां तक फिर x क्या है हमारा value है point है हमारा fit equals to f x of x dx यह हो गई उसकी value x की f x of x dx फिर बात करते probability density function probability density function मतलब क्या होता है कि f x of dx रिप्रेसंट क्या करता है area को रिप्रेसंट करता है bounded by the cover देखिए f x of dx एक curve यहाँ पर हमने curve निकाला है और यहाँ पर देखिए है rounded मतलब यहाँ पर यह जो है जो हमने shaded region है यह क्या करता है represent क्या करता है कि f x of dx को और curve क्या है y equals to f of x यह जो curve है उसकी value है y equals to f of x x इस पर हमने draw किया है and ordinates add them point x and x plus dx देखिए x और x plus dx है हमारे values the function f x of x so defined is known as जैसे कि जो हमारा value है f x of x अगर हम उसको define करते है जो हमारी value है f x of x की उसका हम कहते है probability density function और simply density function of random variable x and it is usually abbreviated as pdf देखिए pmf मतलब होता है probability mass function और pdf मतलब होता है probability density function जो हमारे पास expression है f x of dx इसको कैसे लिख सकते है d f of x जब हम उसको d f of x लिखते है तब हम उसको कहते है probability differential और curve जो रहता है वो रहता है कि y equals to f of x उसको हम कहते है probability density curve यह जो देखिए यहां से ही जो curve है y equals to f of x वाला उसको हम कहते है probability density curve और simply probability curve यह हो गया probability density function अब ही definition की बात करते है definition of probability density function definition pdf मतलब probability density function f x of x of the random variable x is defined as जो हमारे पास है probability density function f x of x उसको हम कहीं से denote करते हैं कहीं से define करते हैं f x of x equals to limit del x tends to 0 p of x is less than or equals to x is less than or equals to x plus del x यहां पे देखिए x plus del x यहां पे यह इसकी last range है last value है up to so on मतलब कहा तक x plus del x divided by del x यह हो गया हमारी definition probability density function की यह जो है यह अपने पास ही दिया है कि continuous random variable के value की यह इस रहती है x मतलब हमारी starting range मतलब जहां से होता है value और कब तक x plus del x तक यह है तो यह हमारे पास दिया है continuous random variable में probability density function में हमने क्या लगाया कि इसरी f x of x की value क्या रहती है limit del x tends to 0 अगर limit हम यहां पे put करते है del x tends to 0 तो p of x is less than or equals to capital x is less than or equals to small x plus del x divided by del x यह हो गए हमारी definition probability density function की अभी बात करते है properties और probability density function अगर देखिए यहां पर देखिए यहां पर total three properties है f of x is greater than or equals to 0 जो f of x की value है वो greater than or equals to 0 चाहिए second है integration over minus infinity to infinity f x f of x dx equals to 1 जो हम integration लेंगे minus infinity से infinity तक f of x dx की उसकी value क्या है वर है the probability p of e even by देखिए मतलब probability किसी event की वो कैसे हम लिएनोट करते हैं अभी हमने इतना probability density function और continuous random variable देखा अभी हम इसकी example देखते हैं the diameter of electric cable देखिए यहां पर अपने को क्या दिया है electric cable की diameter दिया है say x है diameter of electric cable क्या है capital x है उसको हम मजूम करते हैं कि continuous random variable है with pdf f of x क्या है यह देखिए आपर एक function है जो अपने को दिया होगा f of x equals to 6x into 1 minus x 0 is less than or equals to x is less than or equals to 1 अपने को क्या check करना है check that f of x is a pdf यह क्या है probability density function है f of x और second क्या है अपने को क्या determine करना है a और b की values define करनी है define करनी है define करनी है और क्या है p of x is less than b equals to p of x is greater than b है तो चलिए solution देखते हैं इसका solution देखिए 0 is less than or equals to x is less than or equals to 1 और f of x is greater than or equals to 0 यह देखिए आपे values हैं now integration over 0 to 1 f of x dx हम यहापे integration लगा देगे equals to 6 integration over 0 to 1 x into 1 minus x dx यहापे f of x की जो value है वो हम यहापे put कर देगे equals to 6 यह जो constant है इसलिए हम integration की इसको बाहर लेंगे integration over 0 to 1 integration over 0 to 1 x minus x square dx equals to 6 mod of x square by 2 minus x cube by 3 mod this की limit क्या है 0 to 1 equals to 1 इसकी जो value है वो क्या आती है hence f of x is the pdf of the random variable x यह क्या है pdf है random variable x की जब value हमारी integration की 1 आती है तब हम उसको कहते है कि वो probability density function है random variable x का अभी second उसको solution solve करते है p of x is less than b equals to p of x is greater than b है integration over 0 to 1 f of x dx equals to integration over b to 1 देखें यहां से less है तो इसकी limit क्या होगी 0 to 2 और यहां पर greater है तो यहां पर limit क्या होगी b to 1 f of x dx अभी हम उसको ही वैसे ही उससी limit से solve करते हैं यहां पर हमने f of x की value ली फिर हमने वैसे ही इसको जैसे solve किया था उसको ऐसे ही solve किया और यहाँ पर हमने limit food कर दी है X के जगा हम यहाँ पर B put करेंगे तो B square by 2 minus B cube by 3 फिर यहाँ पर हम इसको solve करेंगे तो 1 by 2 minus 1 by 3 minus यह जो है वो as it is रहेगा फिर 3B square minus 2B cube यहाँ पर देखिए हमने इसको solve किया equals to 1 minus 3B square plus 2B cube हम इसको दोनों सरस के solve करेंगे तो अपने इसको मिलेगा 4B cube minus 6B square plus 1 equals to 0 उसको हम solve करेंगे उसका एक common fiction निका लेंगे 2B minus 1 तो अपने को value मिलेंगे 2B square minus 2B minus 1 equals to 0 तो यह जो value है वो equals to 0 होगा तो 2B minus 1 equals to 0 B equals 2 की value के आ गई है अपने पास B equals to 1 by 2 और देखे यह जो quadratic equation है वो बाकी है और 2B square minus 2B minus 1 एक वस to 0 यह देखे quadratic equation है तो इसलिए हम इसको यहाँ पर इस formula से उसको solve करेंगे तो अपने पास value होगी 1 plus और minus root 3 by 2 हैंस इसी value नहीं रहे सकती इसलिए BKK value होगी B equals to 1 by 2 हम यहाँ पर put करेंगे तो अपने पास value आजाएंगे और उसका answer भी 1 आजाएगा इसलिए probability density function हुआ और वो कहाँ पर लाए होता है 0 से 1 तक मतलब उसकी limit क्या है 0 and 1 है फिर बात करते continuous distribution function की देखे continuous distribution function का होता है कि जब हमारे पास x रखता है वो कहा रहता है continuous random variable कभी रहता है जब f x of x equals to p of x is less than or equals to small x equals to integration over minus infinity to 2x f of t dt minus infinity is less than x is less than infinity उसको हम क्या कहते है distribution function कहते है और sometimes उसको हम क्या कहते है cumulative distribution function भी कहते है मतलब cdf of the random variable x मतलब हम जब कभ उसको continuous random variable कर सकते है जब हमारे पास f x of x equals to p of x is less than or equals to x रहता है तब उसको हम क्या कैसे integration से solve करेंगे minus infinity to x f of t dt minus infinity is less than x is less than infinity जैसे देखे हैं ठीको x की value दी है इसलिए यह आपे सारी terms x की है अगर अपने को y की term निकलने होगी y of y equals to p of y is less than or equals to y equals to integration or minus infinity to y f of t dt minus infinity is less than y is less than infinity हम उसको y से भी लिख सकते हैं अभी properties of distribution function दिखते हैं देखें यह जो properties है इसकी continuous random variable की 0 is less than or equals to f of x is less than or equals to 1 और minus infinity is less than x is less than infinity है from analysis rayman integral we know that f dash of x equals to d by dx f of x equals to f of x is greater than or equals to 0 रहता है ठीक है f of x is a pdf इसलिए यह greater than or equals to 0 होगा और उसकी properties उसको यहाँ पे अपलाए होगी फिर f of x is a non-decreasing function of x है यहाँ से अपने को क्या मिला कि f of x क्या है non-decreasing function of x है फिर थर्ड क्या है property कि f of minus infinity है तो वहाँ पे उसको हम कैसी solve करेंगे कि limit x tends to minus infinity होगा फिर f of x होगा उसको हम limit x tends to minus infinity उसको f of x में हम integration पूट करेंगे integration over minus infinity to x f of x dx equals to integration over minus infinity to minus infinity f of x dx equals to 0 यहाँ पे जब minus infinity रहता है तब value आती है 0 और जहाँ पे plus infinity रहता है तब value आती है 1 इसलिए वो लाए होता है 0 is less than or equals to x f of x is less than or equals to 1 यह हो गई third property अभी fourth property देखते है कि f of x कब continuous रहता है of x on the right कब continuous रहता है continuous of x on the right फिर fifth क्या है that discontinuous of f of x are at the most countable जब discontinuous of f of x रहता है तब वो ज़्यादा countable रहता है और sixth क्या है it may be noted that p of a is less than or equals to x is less than or equals to b equals to integration over a to b f of x dx equals to integration over minus infinity to b f of x dx minus यहाँ पर हम देखे है यहाँ हमने solve किया a integration over minus infinity to f of x dx उसको integrate किया है फिर यहाँ पर हमने limit put किया है पहले भी फिर बात में a फिर p of x is less than or equals to b minus p of x is less than or equals to a equals to f of b minus f of a जो हमने last video में put किया solve किया था कि distribution function की properties क्या क्या है वो हर distribution function में apply होती है फिर वो continuous रहो या discrete रहो या कोई भी रहो similarly p of a is less than x is less than b equals to p of a is less than x is less than or equals to b equals to p of a is less than or equals to x is less than b यहाँ भी देखी जैसे हमने a के लिए solve किया उसी तरह हमने इसकी value निकाल ले कि equals to integration over a to b f of t dt यह होगी properties of distribution function अभी बात करते हैं example की example continuous random variable का तो देखे verify that the following is a distribution function अपने को क्या verify करना कि यह distribution function है f of x क्या दिया है 0 कब जब x is less than minus a होगा तो यह 1 by 2 into x by a plus 1 कब होगा minus a is less than or equals to x is less than or equals to a 1 कब रहेगा जब x is greater than a रहेगा तब भी इसको solve करते हैं solution में देखें obviously the properties first, second, third and fourth जो हमने यहाँ पर देखी यह जो properties है वो are satisfied also we observed that f of x is continuous है at x equals to a है and x equals to minus a as well यहाँ पर देखिए x equals to a भी है और x equals to minus a भी है तो इसलिए now d by dx f of x यहाँ पर हम d f of x का यहाँ पर हम use कर रहे है इसको हम differential function हम बोला था equals to 1 by 2a minus a is less than or equals to x is less than or equals to a और 0 otherwise equals to f of x रहेगा in order that f of x क्या है distribution function है और f of x क्या है pdf है probability density function तो अपने वेको हम इसको हम assess कर सकते है कि integration और minus infinity to infinity f of x dx equals to 1 है क्योंकि यह pdf है probability density function है और इसलिए integration और minus infinity to infinity f of x dx equals to integration over minus a to a f of x dx equals to उसी तरह हम उसको भी put कर सकते है equals to 1 by 2a integration over minus infinity minus a to a 1 into dx equals to 1 hence f of x क्या है distribution function है अगर हम इसको solve करेंगे तो अपने को क्या मिलेगा value इसकी 1 आएंगी इसलिए distribution function है यह आपर अगर integration की value अगर 1 आते है तो वो distribution function रहता है तो यह था complete आपका video concept of continuous and random variable जिसमें हमने देखा कि concept क्या है उसके example क्या है probability density function मतलब क्या होता है फिर probability density function में हमने उसका curve देखा फिर definition देखिए कि exact definition क्या है formal definition फिर हमने properties देखिए 3 properties देखिए हमने एग्जांपल देखा फिर example में question देखा उसका solution देखा continuous distribution function मतलब क्या होता है वो देखा उसके formal definition देखी फिर properties of distribution function देखा हमने कि कौन-कौन सी properties there are total six properties फिर हमने example देखा फिर हमने solution में देखा देखिए एग्जांपल में मैं question देखा था फिर हमने solution देखा तो यह था complete आज का वीडियो concept of continuous random variable I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा होगा तो like कीजी अगर नहीं अच्छा लगा होगा तो dislike कीजे इस like क्या वो भी आप मुझे comment box में बताइए अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सबस्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सबस्राइब कीजे बेल आइकान को ब्रेस करके मेरे आने वाले वीडियो की notification लीजी थैंक यू